हरे कृष्णा, आप सभी का बहुत स्वागत है आज के हमारे अध्याय में, अध्याय अठारह, मोक्ष संन्यास योग या संन्यास की सिद्धि। पूर्ण आहुति है ये हमारी, हमारे गीता रूपी यज्ञ के लिए, जो श्रीमद् भगवत गीता का हमारे यहाँ पाठ चल रहा था। अभी समझिए कि अभी संपूर्ण होने वाला है, तो बहुत ही सुंदर तरीके से हम इसे समझते हुए आए हैं। आप सबके संग ये यात्रा बहुत सुंदर चली है। भगवान की कृपा विशेष रही है कि आपके साथ चलते चलते एक बार फिर से इसको समझने का, पढ़ने का मौका हमें भी मिल पाया। तो इस कृपा को आज एक Chapter 18 को समझकर यहाँ पे इस यात्रा को कंप्लीट करके अगली जर्नी के लिए तैयार होंगे, है ना। तो शुरू करते हैं इस अभ्यास अध्याय को और जानने का प्रयास करते हैं कि भगवान अब हमें जो एक एक करके जो ज्ञान दे रहे हैं हर चैप्टर में, किस प्रकार से वो अब फाइनल एक कंक्लूजन देने वाले हैं। इस चैप्टर को एक प्रकार से कंक्लूजन भी बोला जा सकता है। यहाँ भगवान ना सब चीजों को जो भी कुछ अभी तक बताया था सबको समराइज कर देंगे और अर्जुन को समझा देंगे सारी चीजें कि अब इसके बाद अब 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 रियलिटी में कुछ नहीं रहेगा कि भगवान ने सब कुछ हमें समझा दिया। तो जानते हैं सार क्या है, भगवान क्या हमें विशेष अब बताने वाले हैं। तो अर्जुन का प्रश्न आता है, डाउट अभी भी अर्जुन के चल रहे हैं। अर्जुन प्रश्न करते हैं, अर्जुन उवाच संन्यासस्य महाबाहो त्वमिच्छामि वेदितुं त्यागस्य ये च ऋषिकेश पृथकेश निषूदन। अर्जुन ने कहा, हे महाबाहो, मैं त्याग का उद्देश्य जानने का इच्छुक हूँ, और हे केश निषूदन, हे ऋषिकेश, मैं त्याग में जीवन यानी संन्यास आश्रम का भी उद्देश्य जानना चाहता हूँ। तो अभी वो जानना चाहते हैं कि त्याग क्या है और संन्यास क्या है, दोनों में भेद नहीं कर पा रहे हैं। संन्यास जरूरी है क्या? संन्यास के बिना कार्य नहीं किया जा सकता, या संन्यास के बिना भी हम चीजों को अचीव कर सकते हैं? वो जो एक कंफ्यूजन है अर्जुन का, जो फाइनल अभी एक कंफ्यूजन है, अब ये दूर करेंगे भगवान अर्जुन को क्लियर करके। तो श्री भगवान उवाच कर्म कामया कामयानां कर्मणां न्यासं न्यासं संन्यासं कवयो विदु सर्वकर्म फल त्यागम प्राहुस्त्यागम विचक्षणा। भगवान ने कहा, भौतिक इच्छाओं पर आधारित कर्मों के परित्याग को विद्वान लोग संन्यास कहते हैं और समस्त कर्मों के फल के त्याग को बुद्धिमान लोग त्याग कहते हैं। तो भगवान बता रहे हैं कि जो भौतिकवादी लोग हैं वो क्या सोचते हैं कि भौतिक इच्छाओं पर आधारित कर्मों के कर्मों को त्याग दो, यानी कि अगर हमारी इच्छा भोजन करने की है तो वो भोजन कर को अचीव करने के लिए जो कर्म है उसको त्याग दो, ठीक है। अगर आपकी इच्छा घर में रहने की है तो आप उस सुंदर घर को बनाने के लिए जो कर्म करने हैं वो त्याग दो, और फिर सब कुछ को छोड़कर एक जगह जाकर एकांत कोने में वास कर लो, और वो हो जाएगा संन्यास। जैसे कि पहले होता था, या आपने सुना हो ये संन्यास की भी परिभाषा पता है कि अकेले स्थान में चले जाओ, हम्म, और वहाँ जाके सिर्फ भगवान का नाम लो, तो वो संन्यास कहा जाता था। पर भगवान कहने कि बुद्धिमान लोग इसे संन्यास नहीं कहते। आपको भगवान ने अगर इस भौतिक जगत में भेजा है तो आपके साथ कुछ अ, निश्चित चीजें हैं जिन जो कर, कुछ कर्तव्य है जो आपको पूर्ण करने हैं। आप उन्हें त्याग कर छोड़ कर आप चले जाएँगे तो वो कर्तव्य पूर्ण कौन करेगा ना। तो भगवान खुद ये कह रहे हैं कि आपको कहीं छोड़कर कुछ जाने की जरूरत नहीं है। बुद्धिमान लोग कर्मों के फल को त्याग देते हैं, कर्म को नहीं त्यागते। कर्म तो वो अपना पूरा करते हैं। यदि एक अध्यापक का कार्य है इस, अ, शिष्य को पढ़ाना, तो वो अपना कर्तव्य पूरा करता है, और जो बंधन उससे मिलने वाला है यानी जो पुण्य प्राप्त होने वाला है वो उसको, उसका जो फल है वो भगवान को समर्पित कर देता है, यानी फल को त्याग देता है, है ना। जैसे कि एक माता का कर्तव्य है अपने बच्चों की देखभाल करना, तो वो ये नहीं करेगी कि वो बच्चों को, क्योंकि मैं कर्म बंधन में बंध जाऊँगी तो वो बच्चों की देखभाल करना बंद कर देगी। अरे वो बच्चे तो माता पे आश्रित हैं, वो कहाँ जाएँगे, वो तो कहीं भी नहीं जा सकते। अगर माँ ये सोचने लग जाए, अगर पिता ये सोचने लग जाए कि मुझ पे कर्म बंधन लग जाएगा, तो बाकी सब तो चीजें ठीक हैं, लेकिन ये छोटे बच्चे जिनका कोई आश्रय ही नहीं होता भौतिक संसार में, तो वो माता पिता पर ही आश्रित होते हैं। वो माता पिता अगर बच्चों को छोड़ दे तो मतलब भक्ति में अगर ऐसा सिखाया जाए तो फिर तो पेरेंट्स बच्चों को छोड़ देंगे और बच्चे इधर उधर परेशान रहेंगे, वो करेगा कौन उनका सब कुछ। तो मतलब ये फिर तो भक्ति में से ना सबका एक तरीके से देखा जाएगा ना, तो भक्ति को तो कोई मानेगा ही नहीं। अगर भक्ति में ये कह दिया गया कि कर्तव्य नहीं करने आपको तो तो गलत रास्ता हो जाएगा। हमारे कर्तव्य हमें पूरे करने हैं और उनको करते हुए भक्ति करनी है। करना क्या है, उन कर्मों को करते हुए फलों का त्याग करते हुए चलना, आसक्ति नहीं बनानी है। घर बनाया, आसक्ति नहीं बनाई है, घर बनाया है ना, घर बनाया है उसमें सुंदर भगवान का मंदिर बनेगा, वहाँ लोग आएँगे जाएँगे, भगवान का प्रसाद प्राप्त करेंगे, भगवान के नाम का गुणगान करेंगे, और आप उस घर में एक भगवान के दास बनकर रहेंगे, है ना। तो ये भाव अगर होगा तो बहुत ही सुंदर आपका जीवन होगा और आप उसे सही प्रकार से चला पाएँगे। अगर भाव ये हुआ कि मैं मकान मालिक हो गया हूँ, अभी मैं अ, दो चार लोगों को यहाँ पे रखता हूँ, प्रॉपर्टी में रेंट पे दे देता हूँ, ये करता हूँ वो करता हूँ, फिर उनसे पैसा अर्न करता हूँ, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, आपने एक अर्निंग का सोर्स ढूंढ लिया, लेकिन पॉइंट क्या है, आप मकान के मालिक बन गए हैं।
वही नहीं बनना हमें। हमें क्या करना है, वो प्रभु का घर है और प्रभु के संरक्षण में हम सब सारी चीजें यहाँ कर रहे हैं। तो भाव जो है वो वो बदलना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो अब ये जो बात भगवान कह रहे हैं, यही बात प्रभुपाद जी हमें समझाते हैं। वो क्या कहते हैं कि आपको बिल्कुल भी कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, आपको किसी संन्यास को लेने की आवश्यकता नहीं है, आप अपने घर में रहते हुए ही भगवान को याद कर सकते हैं, उनके नाम का आनंद ले सकते हैं। आपको कुछ त्यागना नहीं है, हमें कुछ छोड़ना नहीं है। हमें क्या करना है, सब कुछ हमें कृष्ण से जोड़ना है। प्रभुपाद जी हमें क्या सिखाते हैं, हमें सब कुछ कृष्ण से जोड़ना है। कुछ विद्वान घोषित करते हैं कि समस्त प्रकार के सकाम कर्मों को दोषपूर्ण समझकर त्याग देना चाहिए, किंतु कुछ अन्य विद्वान मानते हैं कि यज्ञ, दान, तपस्या कर्मों को कभी त्यागना नहीं चाहिए। तो ये बात बिल्कुल सही है, सब कुछ छोड़ देना कोई भी सोल्यूशन नहीं है। हमें जो कुछ कर्म ऐसे हैं जो हम कभी छोड़ ही नहीं सकते जीवन में, अगर हमने उन्हें भी छोड़ दिया तो फिर जीवन ही व्यर्थ हो जाएगा। यज्ञ, दान, तपस्या, अगर ये सब छूट गया तो फिर ये तो फिर तो हम करेंगे क्या इस जीवन में? हम तो आएँगे जैसे पशु रहते हैं ना, तो हम भी द्विपादीय पशु बनेंगे, खाएँगे पिएँगे और चले जाएँगे। तो फिर तो और खाना पीना भी तो कर्म ही हो गया ना एक प्रकार से। तो फिर तो हम कुछ करेंगे ही नहीं ना। तो ये तो जीवन का उद्देश्य ही समाप्त हो जाएगा, मनुष्य जन्म जो मिला है व्यक्ति को उसका उद्देश्य समाप्त हो जाएगा। तो ये तो गलत हो जाएगा, हमें ऐसा नहीं करना। यज्ञ दान तप कर्म न्यत्याज्यम कार्यमेव तत् यज्ञोदानम तपश्चैव पापानि मनीषिणाम। यज्ञ दान तपस्या के कर्मों का त्याग परित्याग कभी कभी परित्याग नहीं करना चाहिए, उन्हें अवश्य संपन्न करना चाहिए। निसंदेह यज्ञ दान तपस्या महात्माओं को भी शुद्ध बनाते हैं। तो यज्ञ दान तपस्या क्या है, जो महात्माओं को भी शुद्धि प्रदान करते हैं। महात्मा कौन होते हैं? जो निरंतर भगवान के चिंतन में लगे रहते हैं, है ना। और उनको संरक्षण कौन प्रदान करता है? स्वयं श्रीमती राधा रानी उनको संरक्षण प्रदान करती हैं। तो जो महात्मा भी शुद्ध होते हैं यज्ञ से, दान से, तप से, तो हम कौन है? हम तो एक छोटा सा जीव है, है ना। हम कुछ भी नहीं है। अगर हम दान और तप नहीं करेंगे, यज्ञ नहीं करेंगे, तो हम तो मतलब अ, ऐसे ही आए थे और ऐसे ही चले जाएँगे, ये जीवन को व्यर्थ कर लेंगे। तो ये कुछ कार्य ऐसे हैं जो जीवन में कभी भी नहीं छोड़ने हैं। जैसा कि हम एक समय ऐसा आता है ना कि हम कर्मों को कंप्लीट करने में, जैसे कि कुछ कुछ कर्म करने में हम असमर्थ हो जाते हैं। जब एक वृद्धावस्था वाली एज आती है, तो आज के समय में हम जितना एक्टिव हैं, भाग दौड़ सारी चीजें करते हैं, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठाते हैं, तो वृद्धावस्था में क्या होता है कि हम एक पर्टिकुलर प्लेस पे रहते हैं, घर में रहते हैं, अपनी रोजमर्रा की चीजों को, थोड़ा बहुत जरूरत की चीजों को पूरा करते हैं। थोड़ी सी डिपेंडेंसी दूसरों पर भी आ जाती है, बच्चे हैं या परिवार है उन पर आ जाती है। और हम मतलब थोड़ा सा, हम थोड़ा सा क्या पूरी तरीके से हम बदल जाते हैं। जो भागदौड़ हमारे जीवन की थी, कोई हमें अकेले जाने नहीं देगा कहीं, है ना, कोई हमारे साथ जाएगा या तो हमें लेके जाएगा, है ना। तो हमारी जो मतलब एक तरीके से फ्रीडम है वो उस तरीके से से काम कर्मों के लिए बता रही हूँ मैं, जो बंधन है जिसके लिए हम इस समय चौबीस घंटे भागते रहते हैं, आपको बैंक जाना हो, स्कूल जाना हो, कहीं भी जाना हो आपको, तो आप जब आपको किसी अपने ऑफिस जाना है कुछ भी है, हालाँकि उस समय तो फिर तो क्या होता है, बहुत ज्यादा ओल्ड एज होने पर तो रिटायरमेंट से के बाद की भी बात कर रही हूँ, रिटायरमेंट तो व्यक्ति वैसे ही फिट रहता है, रिटायरमेंट की बात नहीं कर रही, आफ्टर रिटायरमेंट बात कर रही हूँ। तो धीरे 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 जब एज का पड़ाव पड़ता है, किसी को उतनी आयु अगर मिलती है, तो व्यक्ति का जो शरीर है ना वो उसको अकॉर्डिंगली मतलब वैसा नहीं रहता, सभी जानते हैं जैसा कि युवावस्था में होता है। ठीक है, तो यह स्टार्टिंग जो एज होती है, ओल्ड ओल्ड एज वाली एज की जो स्टार्टिंग होती है उसमें होता है। तो धीरे धीरे दिन पे दिन, जैसे हमेशा हम क्या कहते हैं, जिस दिन सूर्य निकलता है तो हम एक एक दिन क्या कर रहे हैं, हम एक एक दिन जीते नहीं है, हम एक एक दिन बूढ़े होते जा रहे हैं ना। तभी तुम कहते हैं I am five year old, ten year old, है ना, तो हम पुराने होते जा रहे हैं। तो हमें हम पुराने होते जा रहे हैं, हम चीजों को, हम चीजों की व्यवस्था हमारे हाथ में उस प्रकार से नहीं रहती, तो हमें क्या करना है, हमें पहले से ही चीजों को, अब हमें सब कुछ तो हमसे छूट गया, सब कुछ छूटने के बाद भी क्या उस एज में भी हमें यज्ञ दान तब छोड़ने होंगे? नहीं, कुछ भी छूट जाए, भगवान के साथ जो हमने संबंध बना लिया है उससे, उसके लिए जो आवश्यक कर्म है वो हम कभी भी नहीं छोड़ सकते। एतान्यपि तु कर्माणि संग त्यक्त्वा फलानि च कर्तव्यानीति मे पार्थ निश्चितं माम उत्तमम मत उत्तमम। इन सारे कार्यों को किस प्रकार, किसी प्रकार की आसक्ति या फल की आशा के बिना संपन्न किया जाना चाहिए। हे प्रतापपुत्र, इस कर्त, इस कर्तव्य को इसे कर्तव्य मानकर संपन्न किया जाना चाहिए। यही मेरा अंतिम मत है। अब आप इस भगवत गीता के चैप्टर को फाइनल कंक्लूजन की तरह देख के चलिएगा। भगवान हमें ये जो बातें बता रहे हैं, अब ये बातें दोबारा रिपीट नहीं करेंगे, उसके लिए आपको भगवत गीता ही दोबारा पढ़नी पड़ेगी। इस वाले सेशन में ये भगवान सारी चीजें फाइनल करते हुए चल रहे हैं, तो समझते हुए चलिएगा। अंतिम मत है कि आपको क्या करना है, ये सारे जो कार्य करने हैं उसमें कोई आपकी इच्छा यानी फल की आशा निहित नहीं होनी चाहिए। यहाँ कोई भी ऐसी इच्छा ना हो कि मैं ये चाहता हूं, मैं वो चाहता हूं, मैं इसके लिए यज्ञ दान तपस्या कर रहा हूँ, क्योंकि मैं बार बार चैप्टर्स में आपको समझा चुकी हूँ। अगर हम ऐसा करेंगे तो हम फिर खुद को बंधन में बांधेंगे, हम अपनी इच्छाओं के लिए कार्य करेंगे, ना कि भगवान की भक्ति के लिए कार्य करेंगे, और सकाम कर्मों के बंधन को आगे बढ़ाएंगे।
तो हमें ऐसा नहीं करना है। हमें क्या करना है, हमें किसी भी बंधन से को छोड़कर भगवान की भक्ति में आगे बढ़ना है। यानी कि कोई लालसा, कोई इच्छा अपने मन में नहीं रखनी। भगवान का भी अभी फाइनल कंक्लूजन है, डिसीजन है, अंतिम मत है, तो इसे समझते हुए आगे बढ़ेंगे। अभी हे महाबाहु अर्जुन, वेदांत अनुसार समस्त कर्मों की पूर्ति के लिए पांच कारण होते हैं। अब तुम इन्हें मुझसे सुनो। कर्म का स्थान है ना जरूरी होता है। जैसे कुछ भी अगर हमें एक बिल्डिंग बनानी है तो हमें क्या चाहिए, एक हमें फील्ड चाहिए, स्पेस चाहिए, है ना, कर्म का स्थान चाहिए, फिर उसे बनाने वाला कर्ता चाहिए, विभिन्न इंद्रियां चाहिए जो उसके लिए कार्य करेंगी, चेष्टाएं चाहिए तथा परमात्मा। ये पांच कारण है। तो जैसे कि अभी बिल्डिंग बनानी है तो फिर हमें इंजीनियर्स चाहिए, फिर वो बिल्डिंग धीरे धीरे डेवलप होगी, है ना, कर्म का स्थान मिला, इच्छा थी तभी तो वो कर्म पूरा हुआ, और जब तक भगवान का आशीर्वाद नहीं होगा तब तक वो कार्य पूरा नहीं हो सकता। तो अगर हम ये माने कि हम कोई भी कार्य करते हैं और हम अपने आप को कर्ता मानकर हम कहते हैं कि सब कुछ मैंने करा है, तो हमारे करने से नहीं होता। भगवान ने क्या बोला अर्जुन को, निमित्त मात्रो तुम, है ना, निमित्त मात्र सव्यसाचीन। तो उसको क्या कहना है कि सव्यसाची आप निमित्त हो, आप निमित्त हो और उसका यश ले लो कर कार्य का। तो हम क्या हैं, हम भी निमित्त हैं, हम जो कार्य कर रहे हैं हम उसके निमित्त मात्र हैं। कर्ता कौन है, कर्ता तो स्वयं भगवान है। अगर वो ना हो, कितने भी मटेरियल हो, कितनी भी इच्छाएं हो, कितनी भी चेष्टाएं हो, कितने भी व्यक्ति खड़े हो कार्य करने के लिए तत्पर, वो कुछ नहीं कर पाएंगे। आप देखते हैं ना, कई बार हम किसी कार्य को पूरा करने के लिए बहुत प्रयास करते हैं, बहुत प्रयास करते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, और होता ये है कि हम उस कार्य को करने में असफल हो जाते हैं, क्योंकि वहां भगवान की इच्छा नहीं थी आपसे वो कार्य कराने की, भगवान उसमें शामिल नहीं हुए, तो वो कार्य में हम सफल नहीं हो पाए। जिस कार्य में भगवान की इच्छा शामिल होती है या भगवान जो हमसे कराना चाहते हैं, वो कार्य हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होता है, हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होता है, क्योंकि भगवान स्वयं उसमें साक्षात विराजमान होते हैं। तो भगवान की इच्छा के अनुसार ही हमें कर्म करना है और भगवान ही करता है, हम तो निमित्त मात्र हैं। इस बात को समझते हुए हमें कार्य करना होगा। जो इन पांच कारणों को न जानकर अपने आप को ही एकमात्र कर्ता मानता है, निश्चय ही बुद्धिमान नहीं होता, वस्तुओं को सही रूप में नहीं देखता। वो अपने आप को ही सब कुछ मानकर, कारण मानकर और श्रेय अर्जित करना चाहता है। तो अभी हमने कल जैसे चर्चा करी थी कि सारी चीजें तीन प्रकार की होती हैं और सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण से बनती हैं। तो ये सारे जो और भी बहुत सारे घटक हैं जो इन कैटेगरीज से इफेक्ट होते हैं। ज्ञान, ज्ञेय तथा ज्ञाता के तीन, ये तीनों कर्म को प्रेरणा देने वाले हैं। इंद्रिय, कर्ण तथा कर्म कर्ता, ये तीन कर्म के संगठक हैं, है ना।
तो प्रकृति के तीनों गुणों के अनुसार ही ज्ञान, कर्म तथा कर्ता तीन प्रकार के होते हैं। अभी सुनो, अभी ज्ञान कैसे तीन प्रकार का होता है, कर्ता कैसे होते हैं और कर्म कैसे होता है, सुनो। जिस ज्ञान में अंत रूप में विभक्त सारे जीवों में एक ही अभिव्यक्ति आध्यात्मिक प्रकृति देखी जाती है, उसे तुम सात्विक जानो। मतलब क्या, जो ज्ञान हमें भगवान से कनेक्ट करता है वो ज्ञान सात्विक ज्ञान है। जिस ज्ञान में कोई मनुष्य विभिन्न शरीर में भिन्न भिन्न प्रकार के जीव देखता है, उसे तुम राजसी मानो। वहां हम क्या देखते हैं कि हम सब भगवान की एक तरीके से बच्चे हैं, सबके अंदर परमात्मा का वास है, तो वो राज सतोगुणी हो गया। जब हम ये देखते हैं कि ये अलग है, मैं अलग हूँ, और हम तेरा मेरा करते हैं और हम परमात्मा को तो भूल ही जाते हैं, सामने वाले के हृदय में परमात्मा भी बैठे हैं, तो वो क्या हो गया, वो राजसी हो गया। वह ज्ञान जिसे मनुष्य किसी प्रकार के कार्य को अति तुच्छ, जो अति तुच्छ है सब कुछ मानकर सत्य को बिना जाने उसमें लिप्त रहता है, तामसी कहलाता है। जहाँ तो ज्ञान ही नहीं है ना कि क्या सही है क्या गलत है, बस अपनी इच्छाएं पूर्ति करने के लिए कहा जा रहा है, वो ज्ञान तामसी ज्ञान कहलाता है। क्रियाएं कैसे होती हैं? जो कर्म नियमित है और जो आसक्ति राग द्वेष रहित कर्म फल की चाह के बिना किया जाता है, सात्विक कहलाता है। जहां हमारी कोई इच्छा नहीं है, मेरी कोई पर्सनल डिजायर नहीं है, मेरी कोई विशेष, मेरी कोई पर्सनल विश नहीं है जिसे मैं पूरा करने के लिए कार्य कर रही हूँ, ये तो भगवान की सेवा है जो कार्य हमें करना है, तो ये कार्य क्या हो गया, सात्विक हो गया। जो कार्य अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए किया जाता है, मिथ्या अहंकार को जताने के लिए किया जाता है, जैसे अपनी प्रतिष्ठा दिखाने के लिए यज्ञ का आयोजन यानी कि विवाह का आयोजन कर लिया या किसी और भक्ति में कार्यक्रम का आयोजन कर लिया, प्रतिष्ठा हम अपनी दिखा रहे हैं, तो वो क्या कहलाएगा, वो रजोगुणी कहलाएगा। जो कर्म मोह व शास्त्रीय आदेशों की अवहेलना करके तथा भावी बंधन की परवाह किए बिना हिंसा अथवा अन्य को दुख पहुंचाने के लिए किया जाता है, तामसिक कहलाता है। किसी दूसरे को कष्ट देने के लिए अनुष्ठान कर लिया तो क्या हो गया, तामसिक हो गया। जो व्यक्ति भौतिक गुणों के संसर्ग के बिना अहंकार रहित संकल्प तथा उत्साह पूर्वक अपना कर्म करता है और सफलता असफलता में अविचलित रहता है, वह सात्विक कर्ता कहलाता है। तो एक व्यक्ति जिसे न सफलता का परेश से कोई परेशानी हो, उत्साह में बहुत ज्यादा वो पागलपन आ जाए, ना ही आ, क्या बोलते हैं कि उसको असफल अगर हो जाए तो भी वह बहुत ज्यादा पागलपन में ना आ जाए, विचलित ना हो, तो ये क्या है, ये सात्विक कर्ता हो गया। जो लालची है, ईर्ष्यालु है, अपवित्र है, सिर्फ खुशी ही खुशी का आनंद लेना चाहता है, है ना, और संकटों से आगे अपवित्र है ना, और खुशी और संकट से आगे बढ़ता है, जोश की प्रवृत्ति में कर, एक कार्य करता है, तो वो क्या है, जिसको मतलब जिसकी इच्छाएं पूरी नहीं हो रही है, वो इच्छाओं के पीछे भागे जा रहा है, भागे जा रहा है, भागे जा रहा है ना, और वो और थोड़ा और थोड़ा और थोड़ा और करना चाहता है, उसी में उसे आनंद आ रहा है, वो क्या हो गया, राजसी करता हो गया। और ये कौन होता है, कर्मीजन, जो पृथ्वी पे जो हम लोग है ना, हम एक प्रकार से राजसी राजसिक वाले कैटेगरी में ही आते हैं, क्योंकि हमारी इच्छाएं कभी समाप्ति नहीं होती हैं। इसमें से ही हम किसी कैटेगरी में चले जाते हैं, तामसिक में चले जाते हैं, क्योंकि कुछ कुछ इच्छाएं ऐसी होती है कि हम दूसरों को ही कष्ट पहुंचाना चाहते हैं।
भौतिकवादी, हठी, कपटी, अन्य को अपमान करने में पटु, आलसी, सदैव खिन्न रहने वाला, दीर्घसूत्री। दीर्घसूत्री क्या कर देंगे, हो जाएगा, आज मन नहीं है, आज नहीं करना, फिर हो जाएगा, फिर करेंगे, कल पर टालने वाला जो व्यक्ति होता है उसे दीर्घसूत्री कहते हैं। तो वो क्या होता है, वो तमोगुणी होता है। ठीक है। बुद्धि भी अलग अलग प्रकार की होती है, सात्विक, राजसिक और तामसिक। वह बुद्धि जिसके द्वारा मनुष्य यह जानता है कि क्या करनी है और किससे डरना चाहिए, क्या बांधने वाला है, क्या मुक्ति देने वाला है। यानी कि जिसको ये सही ज्ञान होता है कि मुझे ये करने कार्य करने से बंधन लगेगा और ये कार्य करने से बंधन नहीं लगेगा, या मुझे ये कार्य भगवान की सेवा के लिए करना है, ये कार्य भगवान की सेवा के लिए नहीं होता है। जिस व्यक्ति को इतनी समझ है वो वो बुद्धि सतो बुद्धि गुणी बुद्धि होती है। जो व्यक्ति करने या करने में भेद नहीं कर पाता वो रजोगुण में होता है। ठीक है, जो बुद्धि मोह और तथा अंधकार के वशीभूत होकर अधर्म के कार्य को धर्म और धर्म को अधर्म मानती है, वो सदैव विपरीत दिशा में प्रयत्न करती है, वो तामसिक बुद्धि होती है। किसी को आप बोलो भगवद Gita पढ़ लो, नहीं पढ़ना, मेरे पास टाइम नहीं है, क्यों पढ़ूं, इतना टाइम थोड़ा ना मेरे पास। ऐसे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं सच में, ऐसे ऐसे जवाब हमें सुनने के लिए मिलते हैं। मतलब एक बारी अभी ना हम लोग बुक डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जा रहे थे, मैंने माता जी को बताया था, तो व्यक्ति मतलब जवाब देखे लोगों के, तो क्या कहते हैं, वो बोलते हैं कि मतलब उनका आंसर आता है कि मेरे पास भगवद Gita है। चलो ये तो एक नॉर्मल आंसर होगा कि मेरे पास भगवद Gita है, मुझे तो भगवद Gita याद है, मुझे तो पूरे 700 श्लोक याद है, मैं तो भगवद Gita आपको सिखा सकता हूँ, मुझे क्या जरूरत है आपसे भगवद Gita खरीदने की। हमने बोला भाई आप किसी को गिफ्ट कर देना, तो कहते नहीं मुझे क्या जरूरत पड़ी है, मैं तो उन्हें बोल के सिखा दूँगा, मैं तो उन्हें क्या कहते हैं अपनी भगवद Gita दे दूँगा। ये वो तर्क वितर्क जबरदस्ती का अपने आप में अहंकार लेके आना, और पूछो तो एक श्लोक याद नहीं निकलेगा। तो इस तरीके से मतलब जबरदस्ती का वो ना क्या कहते हैं प्रयास करने में लग रहे हैं। तो ऐसे लोग होते हैं जो अंध मतलब एक तरीके से अहंकार में रहते हैं, नित्य हमेशा उनके अंदर अहंकार रहता है, है ना। तो वो व्यक्ति एक तरीके से तामसिक की जो बुद्धि है ना वो तामसिक बुद्धि कहलाएगी कि मतलब अहंकार। खैर चलो ये तो भगवद Gita की बात थी, मैं भगवद Gita के ऊपर तो बात भी नहीं करूँगी, लेकिन अहंकार क्या कि मैं बहुत बुद्धिमान हूँ, मैं बहुत सर्वश्रेष्ठ हूँ, मुझे सब कुछ आता है, मुझसे मेरे अलावा किसी को कुछ और नहीं आता है। तो ये जो है ना ये गलत तरीका हो जाता है और अहंकार की भावना उसके अंदर आ जाती है। अभी हे पार्थ, वह निश्चय जो अटूट है, डिटर्मिनेशन जो होता है ना वो भी तीन प्रकार से होता है। योग साधना द्वारा निरंतर निरंतरता के साथ किया जाए, इस प्रकार मन, जीवन और इंद्रियों के कार्यों को नियंत्रित करता है सात्विक तरीके में। अभी क्या है कि अगर हमने सोचा कि हम भगवान की भक्ति करेंगे और हम नित्य सोलह माला जप करेंगे, तो उसकी निरंतरता बहुत जरूरी है। ऐसा नहीं कि आज आपने करा, कल नहीं करा, परसों करा, उसके नेक्स्ट डे नहीं करा, फिर एक दिन कर लिया, फिर दस दिन छोड़ दिया, तो वो कार्य जो है वो कार्य बिल्कुल भी सतोगुण में नहीं आएगा, क्योंकि आप जो एक मोमेंट के लिए सतोगुणी होते हो, दस दिन के लिए, फिर इधर उधर भटक जाते हो, तो वो कार्य फिर सतोगुणी में नहीं आएगा, क्योंकि सतोगुण की निरंतरता को बना के रखना आवश्यक है।
जो कार्य है, जो निश्चय मनुष्य धर्म अर्थ काम के फलों में लिप्त बना रहता है, जिस जिस निश्चय के साथ, वहां तो हम क्या कर रहे हैं, भगवान का नाम ले रहे हैं और उसकी निरंतर निरंतरता को बना के रखे हैं, या हम भगवान को तो भूल ही गए हैं और अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए निरंतरता बना के रखे हैं, तो ये क्या हो गया, राजसी हो गया। जो कार्य <clears throat> निश्चय सपने भय शोक विषाद तथा मोह से परे नहीं जाता, दुर्बुद्धि जति तामसी, तामसी कहलाता है। दुर्बुद्धि पूर्ण होता है और तामसिक कहलाता है। तो जिसमें हम भय शोक विषाद से घिरे रहते हैं और उसके आगे हम कभी सोच ही नहीं पाते, तो वो तामसिक कहलाता है। दुर्बुद्धि, गलत बुद्धि के हिसाब से चलते हैं तो तामसिक कहलाता है। खुशियां भी ऐसी ही होती हैं अलग अलग। प्रारंभ में जो विष जैसा लगता है लेकिन अंत में अमृत के समान लगता है, और जो मनुष्य में आत्म साक्षात्कार को जगाता है वह सात्विक सुख कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग में भक्ति कैसी लग रही है, अरे नींद एक कौन छोड़ेगा, कौन सुबह स्नान करेगा, क्या माता जी भगवान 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 करती रहती है, 18 Days निकाल दिए, क्या ही बढ़ाया मैं, हमारे काम का तो कुछ निकला ही नहीं, बस कृष्णा कृष्ण भगवान भगवान करते नहीं, कृष्ण तो भगवान स्वयं। तो यही लगा करते करते माता जी ने पूरा 18 Days निकाल दिए। ये क्या बताया माता जी ने, है ना। तो ऐसा अगर हम सोचेंगे तो ये तो गलत है, है ना। ये क्या है, ये स्टार्टिंग में विष लग रहा है, लेकिन ये विष हमें अमृत देने वाला है। अगर इस, इस बात को सुनते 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 अगर किसी ने एक माला जप करना शुरू कर दिया, एकादशी का फास्ट रखना शुरू कर दिया, भगवत गीता में उसको इंटरेस्ट आ गया, आगे हायर लेवल्स में जाएंगे, नहीं कुछ भी करा तो कम से कम एक बार हमारे संग बैठ के बस यही जानने के लिए कि 18 Days में ये होने वाला क्या है, चलो इसे ही चेक कर लेते हैं, यही जानने के लिए 18 दिन भी अगर आपने वो भगवत गीता पढ़ ली तो वो क्या हो गया, वो सात्विक हो गया। कम से कम कुछ अंदर रुका हो या ना रुका हो, एक कान से हमने सुना हो दूसरे से निकल गया हो, तो भी वो शुद्धिकरण का प्रोसेस तो पूरा करके ही गया होगा ना। जो हमारी, अ, बा-, ये, वो थी बास्केट जो थी वो हमारी मैली थी ना, कोयले वाली, याद होगी सबको स्टोरी, तो उसको कम से कम धोके तो गया होगा ना। तो हमारा शुद्धिकरण का प्रोसेस तो हुआ ही होगा, जो हमें दिखाई नहीं दे रहा है, कहीं ना कहीं वो हमें जरूर लाभ देके जाएगा। लेकिन जो नित्य इसी प्रकार के प्रयास में लगे रहेंगे वो सात्विक तरीके से भगवान से कनेक्ट हो जाएंगे और बहुत ही सुंदर उनको रिजल्ट मिलेगा। इंद्रियों के द्वारा विषयों के संसर्ग में प्राप्त होना प्रभाव में अमृत तुल्य, स्टार्टिंग में अमृत तुल्य लगता है, बाद में विष दिखाई देता है। अभी क्या है, कुछ चीजें हमें अट्रैक्ट करती हैं, जैसे कि आपको कुछ बहुत पसंद है खाने की, कुछ इच्छा करती है, आप उसके लिए ललायित रहते हैं, है ना, कि बस मुझे तो यही खाने के लिए मिल जाए तो मेरी भक्ति भी आज फास्ट एकादशी का भी टूट जाए तो टूट जाए, मुझे तो ये मेरी फेवरेट चीज मिल गई, मुझे तो ये खाना ही है। तो स्टार्टिंग में तो अमृत लग रहा है, अभी हमें क्या दिखाई दे रहा है, करंट, है ना, और हम जो देख रहे हैं बस उसी को सच मानते हैं।
तो हमें आज मैंने एकादशी का व्रत तोड़ दिया क्योंकि मुझे मेरी फेवरेट चीज खाने के लिए मिल गई। उसका जो लॉन्ग टाइम जो इफेक्ट था वो क्या हुआ कि एकादशी को व्रत को तोड़ने का ही दोष मेरे ऊपर आ गया। तो ये कितनी गलत बात है कि मैं इंद्रियों पे कंट्रोल नहीं कर पाई। तो ये बहुत ही गलत है। स्टार्टिंग में क्या दिख रहा है? अमृत, लेकिन भोग के चक्कर में हमने अपने जीवन को बेकार कर दिया, ये हमारे लिए विष बन गया। आत्म साक्षात्कार के प्रति अंधा है, जो प्रारंभ से लेकर अंत तक मोह कारक है, निद्रा, आलस्य तथा मोह में उत्पन्न रहता है, तामसिक कहलाता है। जिस व्यक्ति को कुछ पता ही नहीं क्या सही है क्या गलत है, वो तो बस अपनी चीजों में ही अड़ा रहता है कि उसको तो बस खाना पीना सोना है, अनिंद्रा मतलब उसको ना मतलब अपने ही कार्य से मतलब होता है, तो वो तामसिक कहलाता है। अभी यहाँ गुण बताए गए हैं। प्रकृति गुणों के आधार पर चार प्रकार के आश्रम होते हैं। किस आश्रम में कौन से गुणों का पालन करना चाहिए, अब ये देखना होगा। शमोदमस्तप्य शौचम शांतिर्वार्जम आर्जमेव च ज्ञानम विज्ञानम आसक्तियम ब्रह्म कार्य स्वभावजम। शांति प्रियता, आत्मसंयम तथा तपस्या, पवित्रता, सहिष्णुता, सत्यनिष्ठा, ज्ञान विज्ञान, धार्मिकता, ये सारे जो गुण आते हैं ये सारे ब्राह्मणों के कर्म होते हैं ना। तो ब्राह्मण कैसे होते हैं? शांति प्रिय होते हैं, आत्मसंयमी होते हैं, तपस्या करते हैं, पवित्र होते हैं, सहिष्णु होते हैं, सत्यनिष्ठ होते हैं, सत्य का भाषण करने वाले होते हैं, सहन करने वाले होते हैं, ज्ञान उनके पास होता है, विज्ञान को जानते तथा धार्मिकता के बारे में सारे सिद्धांतों को जानते हैं, ये उनके स्वाभाविक गुण हैं। तो कैटेगराइज देखो, भगवान ने अगर चार कैटेगरी बनाई है तो किस हिसाब से बनाई? इन गुणों के आधार पर बनाई थी। अब आप देखो आज का ब्राह्मण अगर मदिरा पान कर रहा है, नॉन वेज ईटिंग कर रहा है, तो वो क्या कर रहा है? मीट ईटिंग कर रहा है, तो वो क्या कर रहा है? क्या वो ब्राह्मण में आएगा? नहीं आएगा, बिल्कुल भी नहीं आएगा। क्योंकि ब्राह्मण के अंदर क्या होना चाहिए? ब्राह्मण को शांति प्रिय होना चाहिए, आत्म संयमी होना चाहिए, तपस्वी होना चाहिए, पवित्र होना चाहिए, है ना, धार्मिक बहुत अच्छे तरीके से होना चाहिए। तो ये गुण जो है वो ब्राह्मण के अंदर आते हैं। किसी एक व्यक्ति के अंदर अगर ये गुण आते हैं तो उसको ब्राह्मण समझा जाना चाहिए, ना कि ब्राह्मण वो है जो ब्राह्मण कुल में ब्राह्मण पिता के द्वारा जन्म लेकर उत्पन्न हुआ है और नाम उसको सरनेम में भारद्वाज, शर्मा जी और ये जो भी है त्रिवेदी वगैरह, ये सब चीजें मिल गई हैं, जो सरनेम्स मिल गए हैं, ये जो मिल गए हैं, ये ये ब्राह्मण नहीं कहे जा सकते। जन्म के द्वारा ब्राह्मण को भगवान ने ब्राह्मण नहीं माना, गुणों के द्वारा जो ब्राह्मण है भगवान के अनुसार वो ब्राह्मण है। शौर्य तेजो धृति दक्ष युद्ध चापलायनम दानम ईश्वर ईश्वर भावश्च छात्रम कर्म स्वभावजम। वीरता, शक्ति, संकल्प, दक्षता, युद्ध में धैर्य, उदारता तथा नेतृत्व के नेतृत्व, ये क्षत्रियों के स्वाभाविक गुण है। तो कुछ लोगों की क्वालिटी होती है ना, वो हमेशा आगे रहते हैं, उनके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी होती है, वो दक्ष होते हैं, उनके अंदर वो मतलब शक्तिशाली भी होते हैं, कोई भी डिसीजन लेना हो सबसे आगे खड़े होते हैं, कोई भी अगर किसी के साथ दूसरे के संग प्रॉब्लम आ जाए तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। ठीक है, तो ये जो गुण है, ये जो क्वालिटीज है, क्षत्रियो के गुण होते हैं और क्षत्रियो के अंदर स्वाभाविक रूप से होते हैं। तो क्षत्रिय वो नहीं है जिन्होंने क्षत्रिय कुल में जन्म लिया, क्षत्रिय वो है जिनके अंदर ये गुण पाए जाते हैं। कृषि गौ रक्षा वाणिज्यम वैश्य कर्म स्वभावजम परिचायात्मकम कर्मम शूद्रस्यापि स्वभावजम। कृषि करना, गौ रक्षा करना तथा व्यापार वैश्यों के स्वाभाविक गुण है, और शूद्रों का कर्म क्या है? अन्यों की सेवा करना। तो कितने सुंदर तरीके से कैटेगराइज कर दिया भगवान ने। और हम कितने ही मूढ़ बुद्धि है, हम तो ये मानते हैं कि यहाँ जन्म ले लिया तो ये पवित्र हो गया, ये शूद्र हो गया, ये ब्राह्मण हो गया, ये क्षत्रिय हो गया। और कायदे में तो हमें कहा जाता है कि हम सब तो आत्मा से शुद्ध हैं, शूद्र हैं, हम सब जो है जन्म से शूद्र हैं, हमें को शूद्र मानना चाहिए क्योंकि हम दूसरों की सेवा के लिए उत्पन्न हुए, यानी कि भगवान की सेवा के लिए उत्पन्न हुए हैं। हमारा कर्म जो है वो भगवान की सेवा करना, और हम सब भगवान के सेवक हैं, नित्य दास हैं, तो हम सब शूद्र हैं, हम शूद्र ही हैं। हमें अगर भगवान की सेवा करनी है तो हमें ब्राह्मण के पद पर उठना होगा, है हम शूद्र। तो ये बात को जितनी जल्दी मान लेंगे उतना ज्यादा आसान हो जाएगा आपके लिए अपना जीवन। दूसरों को हीन भावना से देखने की जो हमारी एक प्रवृत्ति होती है ना, वो समाप्त हो जाएगी। और ये समाप्त हो गई तो ये जो समाज में हमने ना बिल्कुल ये एक तरीके से डिसबैलेंस फैला के रखा हुआ है ना, वो मैनेज हो जाएगा। और ये जो इतना सब कुछ चल रहा है ना, आरक्षण ये वो वो ये सब की चीजों की चिंताएं खत्म हो जाएँगी। भगवान ने कितना सुंदर समाज हमें दिया कि आप इस तरीके से चलाओ, और कुछ लोगों ने आकर उसको जाति के हिसाब से बांटकर अपने बेनिफिट के लिए उस अकॉर्डिंग बांट दिया, और आज तक उसका बेनिफिट लोग ले रहे हैं। तो ये गलत है, समझना आपको और हमें है। अगर हम सही प्रकार समझ गए तो हमारे जो ये समाज की बहुत इंपॉर्टेंट एक समस्या है वो खत्म हो जाएगी। ठीक, ठीक है, तो हम सब शूद्र हैं और हमें भगवान का दास बनना है, और दास बनने के लिए, भगवान की सेवा करने के लिए हमें क्या करना है, खुद को ब्राह्मण के पद तक उठाना होगा। प्रभुपाद जी क्या कहते हैं कि, अ, उनका जो उद्देश्य, प्रभुपाद जी के रूप गोस्वामी जी का जो उद्देश्य है, प्रभुपाद जी रूप गोस्वामी, अ, जो, अ, अ, हमारे क्या कहते हैं बहुत सुंदर गुरु हैं, षड गोस्वामी में से एक है, उनका उद्देश्य क्या था कि उनका कहना क्या था कि सबको गोस्वामी के पद तक उठा दिया जाए। चैतन्य महाप्रभु का कहना क्या था कि सबको गोस्वामी के पद तक उठा दिया जाए। तो जब हम गोस्वामी के पद तक पहुँच जाएँगे, गोस्वामी कौन होते हैं? जिन्होंने अपनी इंद्रियों को कंट्रोल कर लिया है, उन्हें गो गोविंद इंद्रिया स्वामी इंद्रियों के स्वामी। तो जिन्होंने इंद्रियों को कंट्रोल कर लिया है वो ब्राह्मण कहलाएँगे और वो भगवान की सेवा में तत्पर हो जाएँगे। तो ब्राह्मण कोई कास्ट नहीं है, वो एक कैटेगरी है जहाँ पे व्यक्ति जो है वो अपनी इंद्रियों को कंट्रोल कर कर भगवान की सेवा के भाव से भरा हुआ होता है।
तो हमें क्या करना है, हमारे जीवन का उद्देश्य है शूद्र से हमें, शूद्र भगवान की सेवा तो हमें हमेशा नित्य करनी है। और देखो हम ही करते क्या है, आप अपने आप को देखो, एक व्यक्ति किसी ना किसी की सेवा में नित्य ही लगा रहता है। माँ बच्चों की सेवा में लगी है, पिता परिवार की सेवा में लगा हुआ है, बच्चों के साथ साथ पति पत्नी की सेवा, माता पिता की सेवा, बच्चों की सेवा में लगा हुआ है, ठीक है। पुत्र पिता की सेवा में लगा हुआ है, ठीक है। जिसके पास कुछ सेवा करने के लिए नहीं है वो एक पेट ले आता है, वो उसकी सेवा में लगा हुआ है। तो हम सब कहीं ना कहीं किसी ना किसी की सेवा कर ही रहे हैं वैसे भी, लेकिन हमारा जो परम धर्म है भगवान की सेवा, उसको भूल कर बैठे हुए हैं। तो हमें करना क्या होगा, हमें करना ये होगा कि हमें भगवान की सेवा में नित्य अपने आप को लगाना होगा। और क्योंकि ये हमारा आत्मा का स्वभाव है, इससे हमें भगवान के संग अपने संबंध को शाश्वत करना होगा। जो भी सभी प्राणियों का उद्गम है और सर्वव्यापी है, उस भगवान की उपासना करके मनुष्य अपना अपना कर्म पूर्ण करते हुए पूर्णता प्राप्त कर सकता है। इसे करने का फायदा क्या होगा, अगर हम इन गुणों के हिसाब से अपनी कैटेगरी को समझ लेते हैं कि हम किस कैटेगरी के अंदर आते हैं, और अगर हम उसी प्रकार निश्चित कर्म को करते हैं और पूरी तल्लीनता से करते हैं, पूरे भाव से करते हैं, पूरी इच्छा से करते हैं, तो हमें किसी भी प्रकार से कुछ अलग से उपासना या तपस्या करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। हम अपने कर्म को करते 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 ही प्रभु को प्राप्त कर लेंगे। भगवान कितनी सुंदर बात बता रहे हैं। अगर आपका कर्तव्य है बच्चों को पढ़ाना है, आप ज्ञान देना चाहते हो, तो मतलब क्या, ज्ञान आपके अंदर है और आप ज्ञान दूसरों को देते हो, तो ब्राह्मण की कैटेगरी आ गई ना। तो आप क्या कर रहे हो, आप दूसरों को ज्ञान देते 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 देते, वैसे तो ब्राह्मण जो है तपस्वी होते हैं और वो तपस्या करते ही हैं डेफिनेटली, भगवान के नाम का जप भी करते हैं, सारी चीजें करते हैं। लेकिन मैं एक बात बतानी हूँ, अगर आपका एक प्रोफाइल एक टीचर का है, तो आप वो करते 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 ही अपनी भक्ति पूरी कर लेते हो, लेकिन भाव उस अकॉर्डिंग होना चाहिए, चेतना शुद्ध होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि बस कर्म तो मैं टीचर का कर रहा हूँ, चेतना में भगवान नहीं है। तो यहाँ चेतना में कृष्ण को लाना होगा। ऐसा नहीं कि खाली बस कार कार्य करा और पूरा हो गया, आज का टास्क पूरा कर आई, आज मैंने बच्चों को पढ़ा दिया, मेरा काम पूरा हुआ ये, और अब मैं गो गोलोक वृंदावन धाम चली जाऊंगी, चलो पूरे दिन शॉपिंग कर लो, मिथ्या क्या कहते हैं अहंकार दिखा दो लोगों के संग, लंबी लंबी फेंक लो, गप मार लो, मार्केट घुमाओ, ये कर लो, ऐसे थोड़ा ना होता है, ऐसे नहीं होगा। कर्तव्य को पूरा करने के बाद चेतना भी शुद्ध होनी चाहिए और कृष्ण से कनेक्ट होनी चाहिए, तो हम बिना किसी प्रयास के भगवान को प्राप्त कर पाएंगे। चेतना का शुद्धिकरण हमारा कार्य ही क्या है, हमें समझना ही क्या है कि हमें अपनी चेतना को भगवान की चेतना में कैसे कनेक्ट करना है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अभी क्या कर बता रहे हैं भगवान, श्रेयान स धर्मो विगुणा परधर्मात् स्व अनुष्ठात् स्वभावान् विनियतं कर्म कुर्वन्नमा प्रोति।
किल्बिषम। सब अपने वृत्तिपरक कार्य को करना चाहिए, चाहे वह कितना ही त्रुटिपूर्ण ढंग से क्यों ना किया जाए। अन्य किसी के कार्य को स्वीकार करने की और अच्छी प्रकार से करने की अपेक्षा अधिक श्रेष्ठ है। अपने स्वभाव के अनुसार निर्दिष्ट कर्म कभी भी पाप से प्रभावित नहीं होते। तो जो हमारे कर्म भगवान ने हमारे लिए निश्चित कर दिए हैं, हमारे स्वभाव के अकॉर्डिंग हमें वो कर्म मिल गए हैं, हमें उसे करना चाहिए। किसी दूसरे को देखकर अट्रैक्ट होकर कि हाँ भाई ये ये कर रहा है तो मुझे भी यही करना है, वो हमें नहीं करना है ना। तो हमें अपने जो नियत कर्म है वो करने हैं। अब जैसे कि एक पेड़ पे अगर एक बंदर को चढ़ना हो तो सबसे सुटेबल किसके लिए है? उस बंदर के लिए है ना, कि वो जल्दी से भाग कर बंदर पेड़ पर चढ़ जाएगा। अगर हाथी को बोला जाए तो वो तो पेड़ ही नीचे ले आएगा, और फिश को बोला जाए तो वो तो पानी से निकलते ही मर जाएगी ना। तो ये किसके लिए सुटेबल बना है? बंदर के लिए, है ना, पक्षियों के लिए। पक्षी भी जाके बैठ सकते हैं पेड़ पे, ठीक है, तो ये चढ़ जाएँगे। बाकी और कोई भी मतलब क्या कहता है ट्राई करेगा तो जो उनके लिए नहीं बना है वो नहीं जा सकता। तो हमें वो कार्य करना है, पक्षी जा सकते हैं, बंदर जा सकता है। तो अभी अगर ये हाथी सोचने लग जाए कि क्योंकि बंदर पेड़ पर चढ़कर बैठा है मैं तो इसी डाल पर बैठकर आम खाऊँगा, तो पेड़ भी नीचे ले आएगा और आम भी नहीं मिल पाएगा, वो फायदा नहीं होगा। आज का आम खा लेगा, आगे जीवन में कभी उस पेड़ का आम नहीं खा पाएगा, पेड़ भी तोड़ दिया उसने तो, और खुद को चोट लगेगी वो अलग। तो हमें दूसरों के कार्यों को देखकर इंस्पायर नहीं होना है। भक्ति देखकर तो आप इंस्पायर हो सकते हैं, बाकी अगर आप किसी और के भौतिक कार्यों को देखकर इंस्पायर होते हैं तो वो गलत है, है ना। वो हमारे लिए नहीं है। हमारे लिए जो स्वभाव के अकॉर्डिंग निश्चित कर दिया गया है उसी कार्य को करते हुए हमें आगे बढ़ना है और उसे धीरे धीरे पहचानने का प्रयास करना है कि हमारे लिए क्या कार्य बना है। जब भी आप कोई स्ट्रीम सेलेक्ट करते हैं तो आपके देखा जाता है ना कि आपकी रुचि किसमें है। जैसे जब हम अ, हमारे यहाँ जब ये सिलेक्शन होता है, सब्जेक्ट्स को हम लोग सेलेक्ट करते हैं, तो पूछा जाता है ना कि आपका इंटरेस्ट किसमें है, आप क्या च- क्या कहते हैं, कौन से सब्जेक्ट्स आप लेना चाहते हो, किस स्ट्रीम में आप जाना चाहते हो, आगे आप क्या करना चाहते हो। तो आपका स्वभाव को समझते हुए वो आपको, जैसे कोई कॉमर्स का स्टूडेंट है, अगर उसे जबरदस्ती साइंस में डाल दिया जाए तो क्या वो साइंस कर पाता है? नहीं कर पाता। साइंस वाले को कॉमर्स में ले आया जाए तो उसका मन नहीं लगता, वो नहीं समझ पाता। तो आपको अपने स्वभाव के अकॉर्डिंग वो सिलेक्शन लेना होता है, अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग वो सिलेक्शन लेना होता है, ना कि दूसरे को देखे कि मेरे फ्रेंड के तो इतने परसेंट आए थे और अगर वो ले सकता है तो मैं क्यों नहीं ले सकता, मेरे तो एक परसेंट ज्यादा आया है, मैं तो जरूर लूँगा। अरे भाई आगे का फ्यूचर खराब करना है क्या आपको? नहीं कर सकते ना। तो हम हमें क्या करना होगा, हमें अपने स्वभाव को समझते हुए, अपने आप को समझते हुए, अपने कार्य को समझते हुए वो कार्य पूर्ण करने हैं, ना कि किसी दूसरे को देखते हुए। ये हमेशा हमारे पतन का कारण बन जाता है।
जो अत्य जो आत्म संयमी है, अनासक्त है, दूसरों एवं समस्त भौतिक भोगों की परवाह नहीं करता, वह संन्यास के द्वारा, अभ्यास के द्वारा कर्म फल से मुक्ति की सर्वोच्च सिद्धि की अवस्था को प्राप्त कर लेता है। तो उसे कुछ और करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, वो अपने कर्म करते हुए ही संन्यास प्राप्त कर लेता है। ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा न शोचति न काक्षति, सम सर्वेषु तु भूतेषु भद्भक्तिम लभते पराम। तो ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा कौन है? ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा जो न शोचति न काक्षति। इस प्रकार जो दिव्य पद पर स्थित है वो तुरंत पर ब्रह्म का अनुभव करता है, पूर्णतः प्रसन्न होता है। वह न तो कभी शोक करता है, न शोचति न काक्षति, न कोई कामना करता है। ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा न शोचति न काक्षति। तो ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा कौन है? जो कभी शोक नहीं करता और कोई इच्छा नहीं करता, प्रत्येक जीव को समभाव से रखता है और उस अवस्था में वह मेरी शुद्ध भक्ति को प्राप्त करता है। तो भगवान की भक्ति कौन प्राप्त करेगा? जो ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा होगा। और ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा कौन होगा? जो कभी ना शोक करेगा, ना कोई इच्छा करेगा और सबके अंदर परमात्मा के वास को देखेगा। तो जो व्यक्ति इस लॉजिक को जान गया वो नित्य ही भगवान के आनंद में रहेगा। नित्य ही चेतना को जो कृष्ण से जोड़ने का भाव मैं आपको समझा रही हूँ ना, वो यही है ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा बनने का टॉप सीक्रेट, कि सामने जो बैठा है, सामने जो व्यक्ति दिखाई दे रहा है, जो जीव दिखाई दे रहा है, वो भगवान का उसके अंदर वास है। मुझे उससे कोई भी ईर्ष्या नहीं करनी है, मुझे मुझे किसी के लिए कभी कोई शोक नहीं करना है। जो भी घटित हो गया सब कुछ प्रभु की इच्छा से घटित हो रहा है और मुझे कोई भौतिक कामना भी नहीं करनी है। और मुझे क्या करना है? मुझे भगवान की भक्ति करनी है। जब हम इस भाव को अपने अंदर डेवलप कर लेंगे, हर जन हर जीव के अंदर परमात्मा का वास है, तो हम क्या करेंगे? निंदा, ईर्ष्या, द्वेष, राग से बच जाएंगे और फिर हम भगवान में आसक्त हो जाएंगे। अगर भगवान से चेतना को जोड़ना है तो उसका तरीका क्या है कि सबके अंदर भगवान को देखने का प्रयास करना शुरू कर दीजिए। ये चेतना ऐसे कनेक्ट नहीं होगी कृष्ण से। इस चेतना को कृष्ण से कनेक्ट करने के लिए हमें उनका दर्शन करना होगा हर चीज के अंदर। जब जब हमें भगवान का दर्शन उस चीज के अंदर मिलेगा तभी हम भगवान के संग अपने कनेक्शन को धीरे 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 करके समझ पाएंगे। बहुत ही सुंदर ये चैप्टर है और आज शायद भगवान प्रेरणा दे रहे हैं कि मैं आपको और सुंदर तरीके से इसको समझा पाऊं। तो मुझे भी शायद भगवान ये चीजें समझा रहे हैं। सिर्फ आपको समझाते समझाते मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरी आंखें खुलती जा रही हैं। तो बहुत बहुत ही सुंदर ये अध्याय है कि भगवान हमें प्रेरित कर रहे हैं। हमारा जीवन इस अध्याय को समझकर बदल सकता है।
भक्त्या माम अभिजानाति यावानश्च यावानश्वस्मि तत्वतः ततो माम तत्वतो तत्वतो ज्ञात्वा विशदते विशते तदंतरम। केवल भक्ति ही मुझ भगवान को यथारूप में जान सकता है। जब मनुष्य ऐसी भक्ति में मेरे पूर्ण भावनामृत में होता है तो वैकुंठ जगत में प्रवेश कर सकता है। तो कौन जाएगा वैकुंठ? जिसकी भावना जो है भगवान कृष्ण से कनेक्ट हो गई है, कृष्ण भावनामृतमय हो गई है। कृष्ण भावना अमृत है ना, इसका मतलब क्या होता है? कृष्ण भावना का अमृत या नामृत, जो मृत नहीं है, है ना, वो जो जीवित है, जो कृष्ण भावना में जीवित है, है ना। तो भगवान की भावना में जब हम आ जाएंगे तो हम वैकुंठ जगत में प्रवेश कर पाएंगे। वो ही भगवान को जान पाएगा जिसने अपनी चेतना को भगवान से जोड़ लिया है। और अगर हमने अपनी चेतना को भगवान से जोड़ लिया तो वैकुंठ देखने की जरूरत नहीं है, भगवान यही वैकुंठ हमें दिखा देते हैं, हमें कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती। सारे वैकुंठ सारे धाम यही हमारे लिए चलकर आ जाते हैं। इस शरीर के अंदर ही आप भगवान का दर्शन कर सकते हैं, इस शरीर में रहते रहते ही हम भगवान के संग आत्म साक्षात्कार कर सकते हैं। और ये बहुत ही सुंदर बात है। अब तक के जितने भी चैप्टर्स मैंने आपको पढ़ाए हैं उन सब में सबसे सुंदर चैप्टर और सबसे सुंदर सार जो है वो ये है कि यहाँ रहते रहते ही हम भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। ये बहुत बड़ी बात है अपने आप में, भगवान खुद इस बात को कह रहे हैं। तो हमें क्या करना है, भगवान के संग अपनी चेतना को जोड़ना होगा। मेरा शुद्ध भक्त मेरे संरक्षण में समस्त प्रकार के कार्यों में संलग्न रहकर मेरी कृपा से नित्य अविनाशी धाम को प्राप्त होता है। आ गई ना वही बात। तो अभी धाम जाने के लिए शरीर त्यागने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, वो धाम के दर्शन तो भगवान हमें यहीं करा देते हैं, लेकिन जब हमारा ये शरीर त्याग दिया जाएगा तब हम भगवान के उस नित्य शाश्वत धाम में प्रवेश कर जाएंगे। और कैसे होगा? सुंदर वैष्णव जो जन है, वरिष्ठ वैष्णव है, गुरु है, उनकी कृपा के साथ उनके सानिध्य में जाकर उनसे शरणागति लेकर हमारे लिए संभव हो जाएगा। यदि तुम मुझे मुझसे भावना भवित होगे तो मेरी कृपा से तुम बुद्ध बद्ध जीवन के सारे अवरोधों को लांघ जाओगे। लेकिन यदि तुम मिथ्या अहंकार अवश ऐसी चेतना में कर्म नहीं करोगे तो मेरी बात नहीं सुनोगे तो तुम विनिष्ट हो जाओगे। विनिष्ट का मतलब क्या है? एक जन्म आएगा, दूसरा जन्म आएगा, तीसरा जन्म आएगा, एक जाएगा दूसरा आएगा, एक जाएगा दूसरा आएगा। हम बार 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 माँ के गर्भ में जाएंगे, वहां यातनाएं झेलेंगे, बार बार भगवान से प्रार्थना करेंगे, भगवान मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ मुझे इस बार यहाँ से निकाल लो, मैं फिर कभी जन्म मृत्यु के चक्र में नहीं फंसूंगा, भगवान मैं प्रॉमिस करता हूँ। जिसकी जो जो ड्यूरेशन होती है ना प्रेगनेंसी की, तो माता के मनुष्य गर्भ जन्म लेने वाले तो नौ महीने माँ के गर्भ में रहेंगे, वहां जो वहां की जो यातनाएं हैं, वहां का जो एक तरीके से सब नर्क है वो झेलेंगे, और उसके बाद भगवान से हाथ जोड़कर वहीं पे बैठे रहेंगे, प्रार्थना करते हैं भगवान मुझे निकाल लो।
भगवान मुझे निकाल लो, मैं प्रॉमिस करता हूँ मैं अब यहाँ नहीं रहूंगा, मैं यहाँ दोबारा नहीं आऊंगा, मैं आ, मैं बिल्कुल भी कोई ऐसा कर्म नहीं करूंगा कि जन्म मृत्यु के चक्र में फंसूं। और जैसे ही भगवान हमारे ऊपर दयालु होकर हमें वहां से बाहर निकालेंगे, और वहां से निकलते ही हम कहाँ आ जाएंगे? भौतिक बंधनों में बंध जाएंगे। स्टार्टिंग में तो हमें नहीं पता होगा कि हम भौतिक बंधन में बंध रहे हैं, हम तो रोएंगे कि हमें हमें भगवान का नाम सुनने नहीं मिल रहा है, लेकिन लोग क्या समझेंगे? लोग ये समझेंगे कि ये बच्चा दूध पीने के लिए रो रहा है, इसके पेट में दर्द हो रहा है, इसको ठंड लग रही है, इसे खिलाना है, इसे सुलाना है। वो ये समझकर हमारा लालन पालन शुरू कर देंगे। धीरे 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 उनको देखकर हम भी उसी में प्रसन्न होना शुरू कर देंगे और हमारी भी चेतना उन्हीं के संग जुड़ जाएगी। कोई हमारे माता हो जाएंगे, कोई हमारे पिता हो जाएंगे, कोई हमारा परिवार हो जाएगा, और हम उस चेतना के बंधन में बंध जाएंगे। और जो प्रॉमिस भगवान से कर कर आए थे वो प्रॉमिस को हम भूल जाएंगे और दोबारा तैयारी कर लेंगे फिर से एक बार किसी और गर्भ में जाने की। और ये अपने आप में इससे बड़ा दुष्परिणाम हमारे जीवन का कुछ भी नहीं हो पाएगा। बहुत ही दुष्कर होगा ये हमारे लिए, बहुत ही दुष्कर है ना, क्योंकि जो प्रॉमिस हमने करा था उसे तोड़कर, और ये प्रॉमिस हम एक बार नहीं तोड़े, हमने करोड़ों बार, असंख्य बार ये प्रॉमिस तोड़ा है भगवान से, इसीलिए हम इस शरीर के अंदर आज बैठे हैं। क्योंकि आत्मा अनादि है, ये भी भगवान के टाइम से ही चल रही है। जब से भगवान है, जब से भगवान है तब से हम उनके अंश बने हुए हैं। और ये देख लो कि हम इतनी बार जन्म ले रहे हैं, मृत्यु हो रही है, जन्म ले रहे हैं, मृत्यु हो रही है, जन्म ले रहे हैं, मृत्यु हो रही है। और इस प्रॉमिस को हम हमेशा, भगवान की दया देखो कि भगवान क्या कह रहे हैं कि जब भी हम भगवान के पास जाते हैं, उनसे रिक्वेस्ट करते हैं, भगवान हर बार हमें उस नर्क से निकाल लेते हैं, हर बार हमें एक बार मौका दे देते हैं कि ये मेरी चेतना में वापस आ जाए, और हम हर बार ही भगवान को धोखा दे देते हैं और हर बार ही भोग में लग जाते हैं और अपनी भौतिकता में लग जाते हैं, अपनी इंद्रिय तृप्ति में लग जाते हैं। भगवान को भूलकर, उनकी चेतना को भूलकर, उनकी भावना को भूलकर हम उनको छोड़कर बाकी संसार को अपना लेते हैं और उसमें रम जाते हैं। बहुत ही दुख की बात है ये। और इस बात को अगर आज आप में से कोई एक व्यक्ति भी समझ गया, इस भावना को, मेरी बात को अगर कोई एक व्यक्ति भी समझ गया, तो ये समझ लीजिए कि हमारा परम कल्याण है कि हम जो है हमारी चेतना को शुद्ध करके कृष्ण से जोड़ पाए। यही जीवन का एकमात्र उद्देश्य है, अन्यथा इस जीवन का कोई भी उद्देश्य नहीं है। ईश्वर सर्वभूतानां हृदयेषु तिष्ठता ब्राह्मण्य सर्वभूतानि यंत्र रूढ़ानि मायया। हे अर्जुन, परमेश्वर प्रत्येक जीव के हृदय में स्थित है और भौतिक शक्ति से निर्मित यंत्र में सवार होकर, सवार की भांति बैठकर समस्त जीवों को अपनी माया से घुमा रहे हैं। तो हर जीव के अंदर परमात्मा बैठे हैं, पहले बता चुकी हूँ, दो पक्षियों के रूप में बैठे हैं, एक में आत्मा है, दूसरे में परमात्मा है। तो वो बैठ कर क्या कर रहे हैं, जो व्यक्ति भगवान की भक्ति में आना चाहते हैं उन्हें भक्ति प्रदान कर रहे हैं, और जो व्यक्ति भगवान की भक्ति में नहीं आना चाहते उन्हें माया प्रदान कर रहे हैं, है ना। और माया देवी उनको चक्कर कटा रही है, क्योंकि माया तो कंट्रोल किसके कंट्रोल में रहती है, भगवान के कंट्रोल में रहती है। तो वो बंधनों में बांधे जा रही हैं, बांधे जा रही हैं, बांधे जा रही हैं। और जो भगवान की सेवा में आना चाहते हैं उनको भगवान मुक्ति प्रदान कर रहे हैं, शरणागति प्रदान कर रहे हैं और अपना प्रेम प्रदान कर रहे हैं। तमेवं शरणं गच्छं सर्वभावेन भारता तत्प्रसादा परमा शांतिं स्थानं प्रयासी शाश्वतम। हे भारत, सब प्रकार से उसी की शरण में जाओ, उसकी कृपा से तुम परम शांति तथा परम नित्य धाम को प्राप्त करोगे। भगवान ही कह रहे हैं उसकी शरण में जाओ, यानी मेरी शरण में आओ। तो सभी प्रकार से हमें क्या करना है, शरणागति लेनी है। किसकी? स्वयं भगवान की। इतम ते ज्ञान ज्ञानमाख्यातम गुह्यते गुह्यतरम मया विमर्शे तदेशे विमर्शे तदेशेण यथेच्छसि तथा कुरु। इस प्रकार मैंने तुम्हें गुह्यतर का ज्ञान बतला दिया है, इस पर पूरी तरीके से मनन करो और तुम अब तुम जो चाहे सो करो। तो भगवान ने अपना पूर्ण रूप से जो ज्ञान था वो प्रकट कर दिया है। अब भगवान अर्जुन से कह रहे हैं कि मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया, और हम जैसे अर्जुनों को भी भगवान ने बहुत कुछ बता दिया। अब वो अर्जुन चाहे जो चाहे सो करे, और अब हम भी जो चाहे सो करें। भगवान की भक्ति में आना चाहे तो आए। 18 Days तक हमने आपको बहुत समझाया, बहुत बार बातें बताई। अब भगवान की भक्ति में आना ना आना ये आपकी इच्छा है, भगवान की शरण जाना ना जाना ये आपकी इच्छा है, ये कनेक्शन बनाना ना बनाना ये आपकी इच्छा है, क्योंकि बुद्धि तो भगवान ने सबको दी है ना। भगवान हिटलर है और ना हम आपको फोर्स कर सकते हैं, हम आपको समझा सकते हैं, हमने आपको बताया, भगवान की बातें आप तक पहुंचाई। अब हमारा ये कर्तव्य है कि हमें क्या करना है, हमें अर्जुन बनना है या फिर हमें ये जो हमारे नाम है उज्जवल, आकर्षित है ना, निकिता, योगिता, कामिनी, यही बन के रहना है हमें। अगर हमें यही रहना है और कल को हमारे कोई और नाम हो जाएंगे, परसों को हमारे कोई और नाम हो जाएंगे ना, हमें उन्हीं नामों में जीवन बिताना है या फिर हमें भगवान का परम भक्त कहलाना है, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। मन मनावत भगवतो मादाजी माम नमस्कुरु मामे वैश्यसि सत्यम ते प्रीति जाने प्रवसी प्रियो असि में। सदैव मेरा चिंतन करो। अभी भक्ति अगर बनना चाहते हो तो भगवान तरीका बता रहे हैं कैसे बनोगे। सदैव मेरा चिंतन करो, मेरे भक्त बनो, मेरी पूजा करो, मुझे नमस्कार करो, चार ही तो काम करने हैं, टेंशन की कोई बात ही नहीं है।
बहुत इजी है, भगवान का चिंतन करो, हर चीज में भगवान को देखना शुरू कर दो, भगवान के भक्त बन जाओ, हरे कृष्ण महामंत्र का जप शुरू कर दो, भगवान की पूजा कर लो, है ना, अर्चना वंदना भोग लगा लो भगवान को, नमस्कार कर लो। अगर इसमें से इतना भी कुछ नहीं कर सकते तो नमस्कार तो कर लो कम से कम भगवान को। चिंतन नहीं हो पा रहा, भक्ति नहीं हो पा रही, पूजा नहीं हो पा रही, तो प्रणाम तो कर सकते हो। अगर प्रणाम से भी शुरू करोगे तो भगवान चिंतन तक अपने आप पहुंचा देंगे। तो अगर इस प्रकार से तुम भगवान की भक्ति में आओगे तो भगवान क्या कह रहे हैं, मैं तुम्हें वचन देता हूँ क्योंकि तुम मेरे प्रिय मित्र हो। हम भगवान को प्राप्त कर लेंगे। भगवान ने वचन दिया, बार बार वचन दे रहे हैं, बार बार वचन दे रहे हैं, कितनी बार कह रहे हैं, कितनी बार समझा रहे हैं। और हमसे मूर्ख कौन होगा जो ये जान ही नहीं सकता कि भगवान भगवत गीता में साक्षात बोल रहे हैं, मैं वचन देता हूँ, प्रॉमिस कर रहे हैं भगवान। आज तक ये इतना स्ट्रांग प्रॉमिस किसी ने आपसे किया है? किसी ने भी नहीं करा और कोई करेगा भी नहीं। जो वचन भगवान दे रहे हैं वो कोई दे ही नहीं सकता हमें। अभी कैसे जाना है उधर? सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणं व्रज अहं त्वां सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचा। समस्त प्रकार के धर्मों का परित्याग करो, मेरी शरण में आ जाओ, मैं समस्त पापों में तुम्हें उद्धार कर दूंगा, डरो मत। अभी धर्म कौन से? ये हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, ये वाले धर्मों की बात नहीं कर रहे हैं भगवान। समस्त धर्मों का परित्याग कर दो। धर्म जो तुमने अपने अंदर बना के रखे हुए हैं, तुम पिता हो, पुत्र हो, पुत्री हो, टीचर हो, ये हो, वो हो, ये सब धर्मों को त्याग दो, यानी कर्तव्य को त्याग दो। ये नहीं कह रहे भगवान के कर्तव्य को त्याग दो, भगवान कह रहे हैं अपने आप को एक बाउंडेशन में मत रखो कि मैं एक पिता हूँ, मैं एक पुत्री हूँ, मैं एक पत्नी हूँ, ये वाले बाउंडेशन में मत रखो। कर्तव्य पूरे करते रहो, लेकिन इन बाउंडेशन से फ्री हो जाओ और अपना समर्पण मेरे लिए कर दो। कर्तव्य पूरे करने हैं पर समर्पण भगवान को करना है। मतलब क्या कि अपना हृदय किसी और को नहीं दो, मोह में बंद कर। अपना हृदय किसे देना है? सिर्फ और सिर्फ भगवान को देना है। ये मेरी बेटी है, मैं इससे बहुत प्रेम करती हूँ। ये मेरा बेटा है, मैं इससे बहुत प्रेम करती हूँ। मेरे पति है, मैं इनके बिना जीवित नहीं रह सकती, मैं मर जाऊंगी अगर इन्हें कुछ हो गया तो। तो ये हृदय जो है ये किसी को नहीं देना, ये मोह जो है ये किसी को नहीं देना, ये सिर्फ एक ही से बंधेगा और वो है हमारे कृष्ण। चाहे उन्हें पति मान लो, चाहे उन्हें पिता मान लो, चाहे उन्हें पुत्र मान लो, चाहे उन्हें सखा मान लो, जो मर्जी स्वामी मान लो, जो मानना है मान लो, लेकिन ये मन जो है, ये दिल जो है, ये प्रेम जो है, ये सिर्फ किसको देना है? ये सिर्फ कृष्ण को देना है। अगर ये दे दिया कृष्ण को तो भगवान हमें जो देने वाले हैं ना, वो हम सोच भी नहीं सकते कि हमें क्या मिलने वाला है। सब कुछ भगवान हमें देंगे, हमारा उद्धार कर देंगे, हमारा कल्याण कर देंगे, सारी प्रकार से हमारे भय से रक्षा हो जाएगी। भगवान कह रहे हैं डरो मत।
इस गुह्य ज्ञान को कभी ना, यह गुह्य ज्ञान उनको कभी ना बताया जाए जो न तो संयमी है, न तो एकनिष्ठ है, न तो भक्ति में रत है, नहीं जो मुझसे द्वेष करते हैं। तो अब आप ये सब लोग ध्यान से सुन लो, जो आपने ज्ञान अर्जित करा है इसको फालतू में ही सबके संग डिस्कस ना करा जाए। जो भगवान से ईर्ष्या करते हैं, भगवान की भक्ति नहीं करना चाहते, आत्मसंयमी नहीं है, जो अपने ही भौतिकता में रहना चाहते हैं, यानी कि क्या होगा, आप ऐसे व्यक्तियों को अगर ये चीजें बताओगे तो भगवान का अपमान होगा और दोष आपको लगेगा। तो ऐसा करके अपने ऊपर दोष ना लें, भगवान की भक्ति में लाने का एक प्रयास तो कर सकते हैं, बार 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 उनके पीछे ना पड़े। जो व्यक्ति भक्तों को यह परम रहस्य बताता है वह शुद्ध भक्ति को प्राप्त करेगा और वह अंत में मेरे पास आएगा। इस संसार में उसकी अपेक्षा अन्य कोई सेवक मुझे अधिक, अधिक प्रिय न हुआ है और ना होगा। तो भगवान जो है वो हमेशा से ही जो भगवान के नाम का प्रचार करता है उन्हें बहुत प्रिय होता है, उनको बहुत प्रेम करते हैं। और इसका उदाहरण श्रील प्रभुपाद जी हैं। आप ये देखो कि गुरु को इतनी, मतलब हम इनके शरणागत हैं, हम गुरु के शरणागत हो गए हैं, और हमारे गुरु के पास क्या पावर है कि वो हमें तार सकते हैं, हमें अपने साथ ले जाएंगे। तो ये देखो भगवान के कितने प्रिय भक्त, उनको पावर दे दी, सत्तर साल की उम्र में वो जाके प्रचार कर पाए, इतने सुंदर मंदिर बना पाए, हमें कृष्ण नाम दे पाए, कृष्ण भावना दे पाए, है ना, कृष्ण भावना का अमृत दे पाए। तो ये सब भगवान की कृपा से तो हुआ था। भगवान को प्रिय थे भगवान के गुरु, भगवान के सॉरी शिष्य, भगवान के भक्त, उन्होंने उन पे कृपा करी और उनके भक्त ने हमारे गुरु बनकर हम पर कृपा कर दी। तो भगवान को मंजूर था तभी ये हुआ है। ठीक है, मैं घोषित करता हूं जो हमारे इस पवित्र संवाद का अध्ययन करता है वह अपनी बुद्धि से मेरी पूजा करता है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम बुद्धि से भगवान का चिंतन कर रहे हैं, बुद्धि से भगवान की पूजा कर रहे हैं। ये पूजा भगवान स्वीकार करेंगे अगर मन यही इस पूजा में लगा होगा, और मन को भटका कर अगर किसी ने भगवत Gita सुनी होगी तो वो पूजा फिर स्वीकार नहीं होगी। कि अभी तो यहाँ पे बैठे हुए हैं, चाहे आप ब्लैंकेट में लेटे हुए हो, आप आके मतलब केवल कानों में एयरफोन लगाकर ही सुन रहे हो, आप सबके कैमरास तो ऑफ रहते ही, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ध्यान अगर यही था तो भगवान ने आपकी पूजा स्वीकार कर ली। पर अगर ध्यान कहीं और भटक रहा था, कान में लगा लिया, आप सुनते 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 नींद आ गई, नहीं तो आज कॉलेज में क्या होना है, आज ऑफिस में क्या करना है, आज माता जी को लंच में क्या बनाना है, अगर ये चिंतन चल रहा होगा तो फिर ये पूजा स्वीकार नहीं होगी। जो श्रद्धा समेत अपने और द्वेष रहित होकर सुनता है वह सारे पापों से मुक्त हो जाता है और शुभ लोकों को प्राप्त होता है। पुण्य आत्माएं जहां निवास करती हैं। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, हे अच्युत, अब मेरा मोह दूर हो गया है। अब तो फाइनली होना ही था। आपके अनुग्रह से मुझे मेरी स्मरण शक्ति वापस मिल गई है। अब मैं संशय रहित हूँ, दृढ़ हूँ और आपके आदेश अनुसार कर्म करने के लिए उद्यत हूँ। तो अर्जुन जैसे व्यक्ति का मोह दूर हो गया जो इतने बड़े संग्राम में खड़ा था। हमारा जीवन तो बहुत ज्यादा सरल है, हम तो उतने द्वंद्व में फंसे हुए भी नहीं है, बहुत छोटी सी लाइफ है, इतनी सारी डिफिकल्टीज भी नहीं है, इतनी सारी प्रॉब्लम भी नहीं है। अपने संबंधियों को के ऊपर हमें तीरों की वर्षा नहीं करनी है। हमें तो क्या करना है, हमें तो इस जीवन को सुचारू रूप से चलाने का प्रयत्न करना है। भौतिकता के लिए जो मतलब जी, भौतिक जीवन की जो थोड़ी सी आवश्यकता है उन्हें पूरा करना है और बाकी सब कुछ को कृष्ण की कृष्ण से जोड़ना है। सिर्फ इतना सा काम करना है। ये कोई बहुत बड़ा द्वंद्व नहीं है, है ना। ये बहुत छोटा सा द्वंद्व है हमारे जीवन का, बहुत छोटा सा युद्ध है हमारे जीवन का। इस युद्ध को पार करके विजयी बनना है तो अर्जुन की तरह समर्पण करना होगा। किनको? श्री कृष्ण को। अगर हमने अपना समर्पण श्री कृष्ण के चरणों में कर दिया, शरणागति ले ली, गुरु के माध्यम से शरणागति ले ली, कृष्ण भगवान के पास गुरु को शरणागत हो गए, कृष्ण भगवान को शरणागत हो गए, समर्पण कर दिया, आत्मसमर्पण कर दिया, तो कोई हमें अर्जुन बनने से नहीं रोक सकता, यानी कोई हमें विजेता बनने से नहीं रोक पाएगा। और हम सब एक दिन भगवान के प्रेम की विजय पताका को लहराएँगे, भगवान का प्रेम प्राप्त करेंगे, इसमें हमें कोई रोक ही नहीं पाएगा। ये भगवान स्वयं हमें माध्यम बना रहे हैं और रास्ता बता रहे हैं। अब संजय जी क्या कहते हैं? संजय ने कहा, इस प्रकार मैंने कृष्ण और अर्जुन दोनों महापुरुषों की वार्ताएं सुनी और यह संदेश इतना अद्भुत है कि मेरे शरीर में रोमांच हो रहा है। व्यास की कृपा से मैंने ये परम गुह्य बातें साक्षात योगेश्वर के मुख से सुनी हैं, अर्जुन के प्रति कही जाती हुई सुनी है। जब मैं कृष्ण तथा अर्जुन के मध्य में यह आकर्षक आश्चर्यजनक पवित्र वार्ता का बारंबार स्मरण करता हूँ तो प्रतिक्षण आह्लाद से गदगद हो उठता हूँ। क्या क्या कृष्ण भगवान ने अर्जुन को बताया, सब कुछ अपनी आंखों से देखते हुए सुना है ना। आंख श्रवण जो होता है ना वो दो प्रकार से होता है, कानों से भी होता है और नेत्रों से भी होता है। कैसे होता है? जब हम कोई बुक रीड करते हैं तो हम आंखों से श्रवण कर रहे होते हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ क्या हो रहा था, वो कानों से तो श्रवण कर ही रहे थे लेकिन विजुअल भी देख रहे थे, तो वो आंखों से भी श्रवण कर रहे थे, क्योंकि दिव्य नेत्र किनसे मिले थे? व्यास ऋषि द्वारा प्राप्त हो गए थे। तो उन्होंने श्रवण करा और उसका सौभाग्य हमें मिला कि हम लोगों ने भी इस श्रवण को, हमने भी इसका श्रवण कराया और हमें भी इसका लाभ मिला है। हम कितनी खुशी इस समय हो रही है कि इतना आनंद भगवान ने जो ये सब कुछ बताया है वो सोच कर भी कितनी प्रसन्नता होती है कि भगवान ने इतना सुंदर ज्ञान हम सबके साथ एक बार रिवील कर दिया, एक बार सब कुछ हमको भी बता दिया। यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थ धनुर्धर तत्र श्री विजयो मूर्ति ध्रुवो नीति मामृतिम मम।
ये यहाँ जहाँ योगेश्वर कृष्ण है, जहाँ परम धनुर्धर अर्जुन है, वहीं ऐश्वर्य है, विजय है, अलौकिक शक्ति तथा नीति भी निश्चित रूप से वहीं रहती है, ऐसा मेरा मत है। तो अभी भगवान अपना मत दे रहे थे कि मेरा अंतिम मत ये है कि पाप कर्मों को त्याग कर भगवान की भक्ति में लग जाओ। अभी कृष्ण भगवान ने अपना मत दिया, अर्जुन ने कह दिया मेरा मत ये है कि मेरे सारे सारे शोक और शंका जो है वो दूर हो गई है और अब मैं आपके शरणागत हो गया हूँ। अभी कौन ही मत दे रहे हैं? संजय मत दे रहे हैं कि जो कुछ भी भगवान के, जो भगवान के साथ खड़ा है, जहाँ भग-, जिनके साथ भगवान खड़े हैं, जिनके साथ भगवान है, जिनके पास अर्जुन है, विजय तो निश्चित ही वही होगी। तो अगर हम अर्जुन भी है ना और भगवान को अगर हमने शरणागति कर ली, खुद को अर्जुन मान के भगवान को शरणागति कर, शरणागति कर देते हैं, तो विजय निश्चित ही हमारी होगी। हमें खुद को अर्जुन मानकर उस पथ पर चलना होगा और भगवान के साथ शरणागति लेनी होगी। ये बात को कौन, अ, एक तरीके से, अ, प्रूवन कर रहा है? संजय भी अपना मत दे रहे हैं कि विजय उसकी ही होगी। तो अभी श्री प्रभुपाद जी भी इस चैप्टर को समराइज कर देंगे, जहां कृष्ण उपस्थित हैं वहीं संपूर्ण श्री होगी। युद्ध को निर्णय करना था कि संसार पर शासन कौन करेगा। संजय ने भविष्यवाणी की कि सत्ता युधिष्ठिर के हाथ में जाएगी, क्योंकि वह न केवल पुण्यात्मा पवित्र आत्मा थे अपितु कठोर नीतिवादी थे। उन्होंने जीवन भर कभी असत्य का भाषण नहीं किया। भगवत Gita से हमें ये समझ सकते हैं कि ज्ञान तथा ध्यान द्वारा अपनी अनुभूति की अनुभूति की एक विधि है, लेकिन कृष्ण की शरणागति सर्वोच्च सिद्धि है। ज्ञान और ध्यान माध्यम है, की पॉइंट क्या है? कृष्ण की शरणागति। यह भगवत Gita का उपदेश, उपदेशों का सार है। सार भी यही है, शरणागति ही सार है। पूर्ण कृष्ण भावना भावित होकर भक्ति में कृष्ण की शरणागति गुह्यतम उपदेश है। यही 18वें अध्याय का सार है। तो भक्ति में कृष्ण को शरणागत होना है, यही पूरे भगवत Gita का सार है, यही Chapter 18 का सार है। भगवत Gita के जो मुख्य पांच विषय थे वो थे प्रकृति, जीव, भग-, ईश्वर, जीव, प्रकृति, काल और कर्म। ये पांच भगवत Gita के मुख्य उद्देश्य होते हैं जिनके ऊपर पूरी भगवत Gita चलती है और हम इन्हें इस भगवत Gita के अंदर समझते हैं। जीव अपने मूल स्वरूप से शुद्ध आत्मा है, वह परमात्मा का एक परमाणु मात्र है। चूंकि सारे जीव कृष्ण की तटस्था शक्ति हैं, अतएव उनका संसर्ग भौतिक शक्ति अपरा तथा आध्यात्मिक शक्ति परा से होता है, क्योंकि हम तटस्था शक्ति हैं भगवान की। तो हमारा शरीर किससे बना है? हमारा शरीर बना है अपरा यानी भौतिक चीजों से, और हमारी आत्मा है परा यानी कि चेतना, है ना, शुद्ध शक्ति भगवान की। तो हम इन दोनों का कॉम्बिनेशन है। दूसरे शब्दों में जीव भगवान की पराशक्ति से है एवं उसे किंचित स्वतंत्रता रहती है, थोड़ी सी हमें प्रिविलेज मिली होती है, थोड़ा सा फ्रीडम हमें मिला होता है। स्वतंत्रता का सदुपयोग करके वह कृष्ण के प्रत्यक्ष आदेश के अंतर्गत आता है और भगवान को शरणागति स्वीकार कर सकता है। तो अब क्योंकि हम भगवान की शक्ति हैं और ये सारी बातें जान चुके हैं, इसे जानने के बाद ये हमें इस चैप्टर का सार मिल गया। भगवान ने जो हमें इतना सुंदर संदेश दिया उसका सार मिल गया। सभी जो मेन कैरेक्टर्स थे उन्होंने अपना अपना जो एक तरीके से कंक्लूजन था वो दे दिया। प्रभुपाद जी ने भी अपना कंक्लूजन दे दिया है ना। मतलब ये समझो, भगवान बोले, भगवान के भक्त बोले, हमारे भगवान के भक्त के रूप में जो हमारे गुरु थे वो बोले कि शरणागति जो है वो ही सार है, शरणागति ही सार है। अब हमें सबने बता दिया, तो हम क्या इन सबसे बड़े हो गए? हम क्या इन सबसे ज्यादा विद्वान हो गए? हमें तो क्या करना है, हमें इनके कहे हुए शब्दों का अनुसरण करना है और भगवान की शुद्ध भक्ति में लगना है और अपने आप को भगवान को समर्पित करना है। जब हम भगवान को समर्पित हो जाएंगे, ये जीवन बहुत सुंदर हो जाएगा और वो बदला हुआ जीवन आप सब जरूर देखेंगे, है ना। ये जो भाव, ये जो बीज आज हमारे अंदर भगवान की भक्ति का आया है, ये अपनी जगह हमारे हृदय में जरूर बनाएगा। हमें जरूर एक सुंदर वृक्ष के तरीके से न, भक्ति का वृक्ष जो है हमारे जीवन में बढ़ेगा और हमें उसके सुंदर फल अवश्य ही प्राप्त होंगे। इसी प्रार्थना के संग इस अध्याय को यही समाप्त करते हैं। भगवान के सुंदर, अम, श्रीमद् भागवत का कीर्तन करते हुए बहुत आनंद मुझे आया। मैंने आप सबकी संगति में इसको दोबारा से एक बार समझा, मैं समझ पाई और आपको बताने का प्रयास किया। आप सभी को बहुत धन्यवाद, अंत तक आप बने रहे, आपने अपना संग हमें प्रदान करा। बहुत सुंदर संग था ये। भगवान आपके जीवन में, हमारे जीवन में अपनी शुद्ध भक्ति नित्य प्रदान करे और हमें शरणागति प्रदान करे। इसी भावना के साथ इस चैप्टर को कंप्लीट करते हुए, संपूर्ण करते हुए, है ना, मैं यहीं समाप्त करती हूँ। बहुत सुंदर रहा ये आपके साथ की जो यात्रा थी, बहुत सुंदर रही। आगे भगवान हमें फिर से ऐसा मौका दें कि हम भगवान की सेवा में तत्पर रहें। इसी भाव के साथ चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। आप सभी का बहुत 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 धन्यवाद, हृदय से धन्यवाद। और भगवत गीता को अपने जीवन में साकार रूप से उतारिए और भगवान का प्रेम प्राप्त कीजिए। जो प्रेम पत्र था ना, उसका लास्ट मैसेज क्या है? शरणागति। शरणागति वाला प्रेम पत्र हमें आज मिल गया है, है ना। हमें फाइनल भगवान ने कंक्लूजन दे दिया है और कह दिया है कि मेरी शरण में आ जाओ। तो प्रयास करते हैं भगवान की शरण जाने का और अपने अपने कर्मों में लगे हुए हम भगवान का प्रेम प्राप्त करने का प्रयास करते हैं, इस उम्मीद से कि भगवान हम पर कृपा अवश्य करेंगे। इस अध्याय को यहीं समाप्त करते हैं। आप सभी का बहुत धन्यवाद। श्रील प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा।